नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahadev Yogi पर। आज हम बात करेंगे चंद्रप्रभा वटी के बारे में। चंद्रप्रभा वटी आयुर्वेद की सबसे ज़्यादा बिकने वाली औषधि है। ये बहुत सारी कंपनियां बनाती है, जैसे ये पतंजलि की है, वैसे बैद्यनाथ हिमालय और भी बहुत सारी कंपनियां बनाती है। आप किसी की भी ले सकते हैं, कंपनी से कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ता। आज के वीडियो में हम जानेंगे चंद्रप्रभा वटी के क्या है फायदे, क्या है नुकसान, इसका इस्तेमाल किसे करना चाहिए, किसे नहीं करना चाहिए, किस प्रकार से करना चाहिए। जब आप इसका इस्तेमाल कर रहे हो उस समय आपको किन चीज़ों का परहेज करना है और क्या सावधानियां रखनी है, इन सब के बारे में डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये पतंजलि की तरफ से आने वाली चंद्रप्रभा वटी, जिसकी कीमत 85 रुपये है, जिसमें आपको 80 टैबलेट मिल जाती है। चंद्रप्रभा वटी एक औषधि भी है और एक टॉनिक भी है, क्योंकि इसके अंदर ऐसे औषधियों का इस्तेमाल किया गया है जो आपके स्वास्थ्य के लिए, आपके शरीर की रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। तो चलिए जानते हैं इसके क्या क्या लाभ है। अगर चंद्रप्रभा वटी के लाभ की हम बात करेंगे तो यूरिनरी ट्रैक्ट से संबंधित समस्या में काफ़ी उपयोगी है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम से संबंधित समस्या में बहुत ही उपयोगी औषधि मानी जाती है आयुर्वेद की। जिनको भी यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन है या यूरिन से संबंधित कोई भी समस्या है, जैसे बार बार पेशाब आना हो, दर्द के साथ आना हो, रुक रुक के आना हो, या दर्द हो रहा हो काफ़ी ज़्यादा, चाहे वो महिला में हो या पुरुषों में हो, दोनों के लिए चंद्रप्रभा वटी काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म से संबंधित समस्या में भी काफ़ी लाभदायक होती है। मासिक धर्म में दर्द होना, पेट में किसी भी एरिया में दर्द होना, उसमें भी ये चंद्रप्रभा वटी काफ़ी उपयोगी मानी जाती है। इसके अलावा प्रोस्टेट से संबंधित समस्या में भी ये काम करती है और पाइल्स की समस्या में भी ये काम करती है। इसके अलावा हर्निया की समस्या में ये काफ़ी उपयोगी मानी जाती है। पेट में कई बार अपच की वजह से दर्द होता है, उसमें भी ये काफ़ी उपयोगी मानी जाती है। अपच की समस्या को भी दूर करने के लिए उपयोगी औषधि है। इसके अलावा इनफर्टिलिटी की समस्या में भी औषधि काफ़ी उपयोगी है, चाहे वो महिलाओं में हो या पुरुषों में हो, दोनों के लिए औषधि लेनी चाहिए, काफ़ी इफेक्टिव साबित हो जाती है। ये किडनी के स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। किडनी स्टोन में, पथरी की समस्या में किडनी की ये काफ़ी उपयोगी औषधि है। यह औषधि हमारे शरीर में जो विजातीय द्रव है यानी कि टॉक्सिन है, उसको बाहर निकालने का काम करती है, हमारे खून को साफ करने का ये काम करती है। तो इसको आप टॉनिक के रूप में भी ले सकते हैं। जिनको शरीर में खून की मात्रा कम है, वह व्यक्ति भी अगर इसका सेवन करते हैं तो खून की मात्रा बढ़ जाती है, यानी कि अनीमिया की समस्या में भी ये उपयोगी है।
पेट से संबंधित लगभग सभी समस्याओं में ये काम करती है और ये लीवर के संबंधित समस्या में भी काफ़ी उपयोगी है। फैटी लीवर वगैरह की जो समस्या है, खाया हुआ ठीक से पचता नहीं है, जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल का सेवन करके जिन्होंने अपने लीवर को ख़राब किया हुआ है, वो भी अगर इसका टॉनिक की तरह इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी लाभ मिलता है। बस इसका कंटिन्यू यूज़ नहीं करना आपको पूरे साल, 1 से 2 महीने इसका इस्तेमाल करने के बाद फिर 1 से 2 महीने के लिए आपको ब्रेक देना चाहिए। इसके अलावा अर्थराइटिस की समस्या में भी ये दवा काफ़ी उपयोगी है। तो चंद्रप्रभा वटी जो औषधि है वो कई सारे प्रकार की बीमारियों में काफ़ी इफेक्टिव है और जिनको बीमारी नहीं है वे भी ले सकते हैं। उनकी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ेगी, उनके चेहरे पे ग्लो आ जाएगा, एक आभा मंडल अच्छा हो जाएगा, एक शरीर पे त्वचा पे कांति आ जाएगी। अब जानते हैं इसको लेने की विधि क्या है। इसकी 1 से 2 टैबलेट सुबह और शाम को पानी के साथ लेनी है आपको, खाना खाने के बाद, नाश्ते के बाद या खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ लेंगे तो और ज़्यादा अच्छा है। तो और जिनको ज़्यादा समस्या है वो 2-2 टैबलेट ले लीजिए, जिनको ज़्यादा समस्या नहीं वो 1-1 टैबलेट ही ले लीजिए। इस प्रकार से सेवन करना है और साथ में सावधानी जो रखनी है, जिनको भी यूरिनरी ट्रैक्ट से संबंधित समस्या है और वो इस दवाई का इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनको चाय, कॉफ़ी, अल्कोहल और कोल्ड ड्रिंक्स ये चीज़ें छोड़नी पड़ेगी, तभी ये दवाई असर करेगी। किडनी से संबंधित समस्या है वो भी इन सारी चीज़ों को छोड़ के ही उनको लेना है। वैसे तो सभी को लीवर से संबंधित समस्या है उनको भी चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स और अल्कोहल का सेवन बंद कर देना है। नॉनवेज ना ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जल्दी रिजल्ट मिलेंगे, लेकिन ये कोल्ड ड्रिंक्स, अल्कोहल ये तो छोड़ना ही छोड़ना है। अब इसको लेना किसे नहीं है, जिनको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है वो थोड़े से डॉक्टर की सलाह लेकर ही ले। दूसरी, जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं उनको इसका इस्तेमाल नहीं करना है, छोटे बच्चों को इसका इस्तेमाल नहीं करना है, जो माताएं बहनें बच्चों को दूध पिलाती है उनको भी इसका इस्तेमाल नहीं करना है। इसके अलावा आप इसको एक टॉनिक की तरह औषधि के रूप में ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी चंद्रप्रभा वटी के बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।